क्या वो महंगे महंगे कैफ़ेज़ में मिलने वाली ब्रेड्स, केक्स जो हैं ये हम घर पर बना सकते हैं? क्या बिना मैदा, बिना यीस्ट और बिना oven और बिना एग्स के भी कोई ब्रेड बन सकती है? सो हाय एवरीवन, मैं Dr.Alisha और आपका स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो आज हम बना रहे हैं ये बिना मैदा, बिना यीस्ट और बिना oven एग्स के बनी हुई मेरी ये फेवरेट वाली बनाना चॉकलेट वॉलनट ब्रेड। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और हम इसे आज कढ़ाई में बनाएंगे बहुत आसान तरीके से। तो ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ में जो बेल आइकन है ना उसे ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको मेरी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज की इस बनाना वॉलनट चॉकलेट ब्रेड को बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे। तो इसके लिए ना आप कोई भी मोटे तले की कढ़ाई या फिर पतीला ले लीजिए और इसमें सबसे पहले थोड़ा नमक डाल देंगे। फिर इसमें एक स्टैंड रख देना है। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप इसकी जगह किसी प्लेट या कटोरी को उल्टा करके भी रख सकते हैं। और बस इसे ऊपर से ढककर अब हम इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक गर्म हो जाने देंगे। और इसके बाद सबसे पहले मोल्ड को तैयार करके रख लेंगे। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये इस तरीके का ब्रेड मोल्ड लिया है। ये seven inch into three point five inch का मोल्ड है। अगर आपके पास इस तरीके का कोई ब्रेड मोल्ड नहीं है तो इस तरीके के जो रेक्टेंगुलर केक टिन मोल्ड्स आते हैं आप इसमें भी ये ब्रेड बना सकते हैं। तो बस इस मोल्ड को पहले ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और इसके बाद अब हम इसमें नीचे बटर पेपर लगा देंगे और इसे भी ग्रीस कर लेंगे। तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। अच्छा, अब हम अपनी ब्रेड बनाएंगे जिसके लिए सबसे पहले हमें लेने हैं दो बनानास यानी कि दो केले। इसके लिए ना आप अच्छे से पके हुए वाले केले लीजिएगा। अगर उसके ऊपर की स्किन काली हो गई है ना, जैसे कभी-कभी ओवर राइप हो जाता है केला, अगर वो हो तो वो और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा, उसमें मिठास भी बढ़ जाती है और आपका केला वेस्ट भी नहीं होगा। तो बस इसके लिए करना क्या है कि सबसे पहले इसकी स्किन को निकाल कर केले को हम डाल लेंगे एक बोल में और इस केले को अब हम सबसे पहले अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने के लिए चाहो तो इस तरीके से फोक यूज़ कर सकते हो या फिर किसी भी ग्लास या किसी कटोरी की बैक साइड से उस तरह से इस तरह मैश कर सकते हो, मैशर यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप ग्राइंडर जार में डालिए और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। बट मुझे मैश करना ज़्यादा पसंद है क्योंकि हल्के हल्के से चंक्स जो रहते हैं ना वो ब्रेड में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो बस मैंने इसे अच्छे से मैश कर लिया है। हल्का हल्का सा अभी भी आपको कहीं ना कहीं छोटे छोटे से बिल्कुल चंक्स दिख रहे होंगे इसमें। तो बस इसके बाद अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे, जिसके लिए डालेंगे एक चौथाई कप जितना ऑयल और साथ में ना दो बड़े चम्मच मैं इसमें मेल्टेड बटर ऐड कर रही हूँ। बटर डालने से ना Banana Bread बहुत टेस्टी बनती है। आप पूरा बटर यूज़ कर सकते हो या फिर अगर बटर नहीं है तो ऑयल ही दो बड़े चम्मच और डाल दीजिएगा। और साथ में इसमें जाएगी एक तिहाई कप जितनी दही। ये नॉर्मल रेगुलर दही है जो हम घर में रूटीन में यूज़ करते हैं। और साथ में इसमें डाल देंगे तीन चौथाई कप यानी कि आधा कप प्लस एक चौथाई कप पिसी हुई चीनी। इन सारी चीज़ों को ना पहले हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तकरीबन एक डेढ़ मिनट तक मिक्स करेंगे या तब तक जब तक कि ये मिक्सचर जो है ना ये एकदम क्रीमी हो जाएगा।
तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम बात करेंगे कि हम आज इस केक में कौन सा फ्लावर यूज़ करेंगे। तो जनरली ये जो Banana ब्रेड्स है ना, ये मार्केट में आपको मैदे के साथ बनी हुई मिलेंगी, बट मैं इसे हेल्दी बना रही हूँ तो मैंने इसको गेहूँ के आटे के साथ बनाया है। तो करना क्या है कि इस बोल के ऊपर एक छन्नी रख लेंगे और इसमें डालेंगे डेढ़ कप जितना गेहूँ का आटा। आटा आप मार्केट का या घर का पिसा हुआ कोई भी ले सकते हैं, मैंने अपना घर का पिसा हुआ गेहूँ का आटा लिया है। और साथ में Banana Bread को एकदम प्रॉपर वो बेकरी वाला टेस्ट देने के लिए ना इसमें दो से तीन बड़े चम्मच जितना मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। मिल्क पाउडर डालने से ना आपकी Banana Bread बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और साथ में इसमें जाएगा डेढ़ छोटा चम्मच जितना बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर की क्वांटिटी ना हमेशा फ्लावर के बराबर लेनी होती है। जैसे डेढ़ कप आटा लिया हमने तो डेढ़ छोटा चम्मच ही हम डालेंगे बेकिंग पाउडर। आधा छोटा चम्मच इसमें जाएगा बेकिंग सोडा। और इसमें ना हल्का सा फ्लेवर ऐड करने के लिए मैंने वन एट्थ टीस्पून यानी कि एक चौथाई छोटे चम्मच का भी आधा पोर्शन लिया है सिनेमन पाउडर यानी कि दालचीनी पाउडर। हल्का सा दालचीनी का फ्लेवर ना इस बनाना वॉलनट ब्रेड में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, आप ज़रूर ऐड करिएगा। अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। तो बस एक पिंच नमक भी डाल दिया है और इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से छान लेंगे। और इसे छानने के बाद ना अब हम इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। तो इस स्टेज के ऊपर स्पेचुला यूज़ करना है और इसके साथ बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ना इसे कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेना है। ध्यान रखिए कि इस स्टेज के ऊपर कभी भी आप अपनी ब्रेड या केक को ना ओवर मिक्स नहीं करेंगे। थोड़ा मिक्स करने के बाद अभी ये बैटर मुझे काफ़ी ड्राई लग रहा है तो इसमें अब हम दूध ऐड करेंगे। तो पहले मैं इसमें आधा कप जितना दूध ले रही हूँ, इसे थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना है, हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अच्छा, ये जो Banana Bread है ना, इसका जो बैटर है ये केक के बैटर से हल्का सा थिक रहेगा। केक जैसे हम रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी में बनाते हैं, बट इसका बैटर जो है ना ये हमें हल्का सा थिक रखना है। तो मैंने आधा कप से दो बड़े चम्मच दूध और ऐड किया था, आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और फाइनली अब हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ये केक बैटर की तरह रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी नहीं है, ये थोड़ा सा थिक बैटर है। तो हमें इस तरीके का बैटर बनाना है, फ्लोई नहीं है ये, तो ये परफेक्ट बैटर है हमारी इस Banana Bread के लिए। अच्छा, अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से चॉप्ड वॉलनट्स, तो तकरीबन आधा कप जितने चॉप्ड वॉलनट्स डाल रही हूँ मैं इसमें। और साथ ही में ना आधा कप तकरीबन 80 ग्राम जितनी मैंने यहाँ पर ये चॉकलेट ली है। मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट ली है, आप अपनी फेवरेट कोई सी भी चॉकलेट ले सकते हो, डेयरी मिल्क पसंद है तो वो डाल दो। चॉकलेट, बनाना, वॉलनट, सिनेमन बहुत ही ज़्यादा अच्छा कॉम्बिनेशन है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो बस इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे और हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। और अब इस बैटर को हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में।
मोल्ड को थोड़ा सा टैप कर लेंगे। तो बस फाइनली ये मोल्ड तैयार हो गया है और इतनी देर में अब ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी ना, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो केयरफुली अपने मोल्ड को इसमें रख देना है और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 40 से 50 मिनट तक, क्योंकि बैटर थोड़ा ज़्यादा है, टाइमिंग्स थोड़ी सी ज़्यादा रहेंगी, बट फिर भी टाइमिंग्स अलग हो सकती हैं। आप एक बार 35-40 मिनट के बाद इसे ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और अगर आप इसे oven में बेक करना चाहते हैं तो आपको इसको प्री हीटेड oven में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 40 से 50 मिनट तक, या तब तक जब तक ये टूथपिक क्लियर आ जाएगी। तो इसे रखे हुए ना मुझे पूरे 50 मिनट हो गए हैं। वाओ, आप देख रहे हो कि कितनी अच्छे से ये फूल गई है और बहुत ही ज़्यादा यमी खुशबू आ रही है इसकी। और एक बार टूथपिक को सेंटर में इंसर्ट करके चेक कर लेना है। तो आप देख रहे हो कि टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर है, गीली नहीं है। इसका मतलब है कि हमारी ये ब्रेड अच्छे से बेक हो गई है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और इसे ढककर थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रख देना है ताकि ब्रेड अच्छे से ठंडी हो जाए और फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो बस थोड़ी देर के बाद फाइनली हमारी ये ब्रेड ठंडी हो गई है। बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से और कलर आप देख रहे हो कितना यमी लग रहा है ना देखने में। तो चलिए फटाफट से इसे डीमोल्ड कर लेंगे, जिसके लिए सबसे पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग करेंगे और फिर इसे उल्टा करके हल्का सा टैप करेंगे तो ब्रेड बहुत ईजीली बाहर आ जाएगी। और अब आप इसका एक बार टेक्सचर देखिए, एकदम परफेक्ट जाली है इसमें, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है ये। और कलर देखिए कितना अच्छा आया है ना, हालांकि हमने कढ़ाई में बनाया है, कोई oven यूज़ नहीं किया, बट फिर भी कितना अच्छा कलर है इसका, साइड से नीचे से बहुत ही ज़्यादा यमी बनी है ये। और अब हम इसको कट करके इसके अंदर का टेक्सचर चेक करेंगे। तो बस इसे मनचाही स्लाइसेस में कट कर लेना है। वाओ, इसके अंदर का टेक्सचर देख रहे हो आप, कितना एकदम परफेक्ट है ये। और इसके अंदर अब आप देखिए वॉलनट्स है, चॉकलेट है और साथ में बनाना और सिनेमन का फ्लेवर, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी है ये। तो अब आप भी ट्राई करिए ये महंगे महंगे कैफ़ेज़ में मिलने वाली Banana Bread को, और वो भी घर पर बिना oven कढ़ाई में। और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर्स आप मेरे, मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।